कुछ गिफ्ट देना चाहूँगा मैं हमारे elvish भाई।
बिग बॉस के सीजन तो आते रहेंगे, जाते रहेंगे, लेकिन हाँ, जो दुश्मनी बिग बॉस के घर में बन गई वो कुछ ऐसी हो जाती है जो कि काफी लंबे वक्त तक चलती ही रहती है, या फिर ये कहें कि जो पुराने दुश्मन बिग बॉस के घर में जाते हैं वो घर से बाहर आने के बाद भी अपनी दुश्मनी को बरकरार रखना चाहती है और कुछ ऐसा ही होता नजर आ रहा है अदनान और elvish yadav के बीच। दरअसल दोस्तों, बिग बॉस खत्म होने के बाद अदनान ने काफी कुछ कहा elvish को लेकर, elvish के भी रिप्लाई आए अदनान की उन सारी बातों पे, लेकिन अब हो ये रहा है कि अदनान है जो कि लैमलाइट लेने का बहाना ही नहीं छोड़ रही है। अब भले ही वो elvish के जरिए हो या फिर अपनी किसी वीडियो के जरिए हो। यहाँ अदनान elvish को लेकर कई सारी वीडियो बनाने लगे, लेकिन हाँ, देखा ये गया कि elvish का उन पर कोई जवाब नहीं आया, बल्कि जो शुरू पे कुछ रिप्लाई elvish के आए थे उसके बाद से elvish कहीं गायब नजर आ रहे हैं। हालांकि elvish अपने बाकी सभी अपडेट तो बराबर शेयर कर रहे हैं अपने फैंस के साथ, लेकिन सिर्फ अदनान के रिप्लाई की कोई वीडियो ना ही अपनी वीडियो में कोई जिक्र elvish का नजर आया और इसी बात से अदनान हैरान है और वो ये कहने लगे कि डर गया क्या बच्चू। जी हाँ, कुछ ऐसे ही अल्फाज रहे अदनान के। उनको ये लगता है कि अब elvish yadav डर गए हैं, इसीलिए वो उनका जवाब नहीं देना चाहते, लेकिन लगता है कि ये तूफान से पहले की शांति है, या फिर हो ये भी सकता है कि elvish उन्हें अपने नाम से लैमलाइट देना ही नहीं चाहते हो।